Hello friends, Competition Community के CG S I prelims programme में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं Hemant Pradhan. आइए फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करते हैं CG S I exam को टारगेट करते हुए बायो के हमारे चौथे महत्वपूर्ण सेशन को, जिसमें कि कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों का यहाँ पे संग्रह होगा बायो के अलग-अलग एरिया से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, जिसमें कि सबसे पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे देख रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा तना है, which of the following is a stem. ठीक है, बहुत आसान सा प्रश्न है, लेकिन अक्सर ऐसे क्वेश्चंस को हम मिस्टेक करते हैं। तो देखते हैं क्या क्या ऑप्शंस हैं, है ना। सल, अ, सलजम या टर्निप, अदरक या जिंजर या गाजर, कैरेट या फिर शक्करकंद या स्वीट पोटैटो। तो जब भी हमको एक बात समझनी है, जड़ और तना, ठीक है, जड़ और तना ये दोनों में कुछ डिफरेंस होता है, है ना, इसी के आधार पर इसे हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो इनमें से पहले मैं इसका आंसर बता देता हूं, कौन सा तना है। तो आंसर क्या हो जाएगा, अदरक। अदरक तना है, इसे एक राइजोम प्रकार का एक रूपांतरित तना है, राइजोम प्रकार का एक आ, क्या कहना चाहिए, मॉडिफाइड स्टेम है। ठीक है, तो जब स्टेम की बात करते हैं तो इसमें क्या पाया जाता है, नोड और इंटरनोड पाया जाता है। ये नोड और दोनों के बीच का जगह ये जो है इंटरनोड है ना, पर्व और पर्व संधि पाया जाता है। तो अदरक में भी देखना, मान लो अदरक इस प्रकार का है, अलग-अलग प्रकार का स्ट्रक्चर है मान लो, है ना, तो वहाँ पे आप देखेंगे इस प्रकार का आपका नोड इंटरनोड दिख जाएगा। ठीक, तो ये कुल मिला के कोई भी शेप हो सकती है, लेकिन आपको वहाँ पे नोड इंटरनोड दिख जाएगा। लेकिन जड़ों में कभी भी इस प्रकार का नोड इंटरनोड नहीं दिखता। जैसे कि सलजम है ना, सलजम या टर्निप है ना, ये एक प्रकार का शंकु आकार का होता है, है ना, कोनिफ, कोनिकल होता है, तो ये क्या है, तना, ये क्या है आपका जड़ है। वैसे ही गाजर क्या है, गाजर भी एक प्रकार का जड़ है, मॉडिफाइड रूट है। शकरकंद स्वीट पोटैटो भी एक प्रकार का मॉडिफाइड रूट है, यानी कि रूपांतरित जड़ है। तो रूपांतरित तना दैट मीन्स ऑप्शन बी अदरक या जिंजर। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। हीमोफीलिया रोग है, haemophilia is a disease. Haemophilia रोग जो होता है वो क्या है, क्या ये विषाणु जनित है, जीवाणु जनित है, हेरिडेटरी है, जेनेटिकली है, या फिर ये कहते हैं कि फंगल डिसीज है। तो अगर इसका आंसर हम करना चाहें तो बहुत आसान है। हीमोफीलिया क्या है, एक अनुवांशिक रोग है, तो option C is the right answer. यहाँ पे क्या होता है कि जनरली क्या होता है, जैसे हम किसी को भी चोट लग जाती है ना तो ब्लीडिंग होने लगता है, ब्लड निकलने लगता है। लेकिन ऐसे पेशेंट जो हीमोफीलिया से, अ, जो है ग्रस्त हैं या उस पीड़ित हैं, तो उनमें क्या होता है, ये जो रक्त का थक्का होता है, ब्लड क्लॉटिंग होता है, वो आसानी से नहीं जमता। तो रक्त का थक्का जमने से संबंधित डिसीज कौन सा है कहा जाए तो हीमोफीलिया। जनरली क्या है, दो या तीन चार मिनट के अंदर आपका क्या है, चोट लगने के बाद ब्लड क्लॉट हो जाता है, जम जाता है। लेकिन जो हीमोफीलिया वाले पेशेंट होंगे वो 24 घंटे तक क्या होते हैं, उनमें ब्लड नहीं जमता या फिर और लंबा समय भी हो सकता है। तो थोड़ा सा पिन भी चुभो दिया जाए उनके स्किन में तो वो ब्लीडिंग होना कंटिन्यूसली जारी रहता है। ऐसा माना जाता है, है ना, ऐसा माना जाता है, किताबों में उल्लेख भी मिलेगा कि हीमोफीलिया जो डिसीज़ है वो ब्रिटेन की महारानी से आया है, ऐसा माना जाता है, क्वीन एलिजाबेथ से। ठीक है, तो यहाँ पे बस फिलहाल इतना याद रखना, हीमोफीलिया रोग जो है एक वंशानुगत है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ऑस्टियोमलेशिया किस विटामिन की कमी से होता है? है ना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। विटामिन ए, बी, सी और डी क्या है ऑस्टियोमलेशिया? तो अक्सर आपने एक नाम सुना होगा, उसका नाम है रिकेट्स। रिकेट्स जानते ही हैं, रिकेट्स बोलते हैं, सूखा रोग कह देते हैं। ये किसकी कमी से होता है? विटामिन डी की कमी से होता है। तो ये रिकेट्स जो होता है, जब बच्चों में होगा विटामिन डी की कमी तो उसे हम रिकेट्स कहते हैं, लेकिन जब ये एडल्ट में होता है यही विटामिन की, की कमी, तो उसे क्या कहते हैं? ऑस्टियोमलेशिया कहते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। क्लियर हो गया। बच्चों में विटामिन की डी कमी होगा तो रिकेट्स, और बड़ों में वही विटामिन डी की कमी होगा तो उसका नाम दिया जाता है ऑस्टियोमलेशिया। दोनों में ही क्या होती है, बोन यानी हड्डी जो होती है भंगुर या पोरस हो जाती है। ठीक है, तो ये बात आपको याद रखना है। तो D is the right answer. Now move to the next question. Japanese encephalitis का कारक होता है, ठीक है, क्या क्या होता है यहाँ पे? बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ या फिर आप यहाँ पे फंगस लिख सकते हैं, है ना। तो क्या ऑप्शन है यहाँ पे अगर देखा जाएगा तो जापानीज इंसेफेलाइटिस जेई कहते हैं, है ना। तो ये बेसिकली क्या है, वायरस के कारण होता है। जापानीज इंसेफेलाइटिस जो है वो होता है आपके वायरस के कारण होता है, ये याद रखिएगा आप लोग, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और वो है आपका चिकन पॉक्स होने का कारण क्या है, चिकन पॉक्स का क्या कारण है। तो यहाँ पे देखेंगे रूबेला, रूबेला से होता है क्या? रूबेला से नहीं, रूबेला से होता है जर्मन खसरा होता है, है ना। एक माइल्ड प्रकार का खसरा होता है, तीन चार दिनों के लिए होता है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, है ना, महिलाओं में खासकर। तो आ, ये जो होता है रूबेला वायरस नहीं है, ऑप्शन गलत है। वेरिओला वायरस, वेरिओला वायरस के बारे में हम देखो दो ऑप्शन दिया हुआ है, वेरिओला और वेरीसेला। तो यहाँ पे आपको कीवर्ड वही देखना है कि जब चिकन पॉक्स की बात आती है तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, वेरीसेला वायरस हो जाएगा। चिकन पॉक्स को और क्या कहा जाते, कहा जाता है, क्या कहा जाता है, छोटी माता कहा जाता है, जो मोस्टली गर्मी के दिनों में अक्सर जो है देखने को मिल जाता है, ठीक। तो ये जो है छोटी माता क्या है आपका, है ना, चिकन पॉक्स, और उसका आंसर क्या हो जाएगा, वेरीसेला वायरस। क्लियर हो गया। अब बचे हुए बाकी क्या है देखिए, वेरिओला वायरस क्या से क्या होता है, इससे होता है स्मॉल पॉक्स। तो स्मॉल पॉक्स मतलब स्मॉल का मतलब यहाँ पे छोटा बिल्कुल नहीं है, अपवाद है इसका, यहाँ पे बड़ी माता है, ठीक है, याद रखना, इस कारण इसे एग्जाम में पूछा जाता है बार बार, क्योंकि ये अपवाद वाला है, है ना। बड़ी माता को और क्या नाम से जाना जाता है, चेचक, है ना, तो चेचक, तो वो उसका कारण क्या है आपका, वेरिओला वायरस, ठीक। उसके बाद देखते हैं पोलियोमा वायरस, नाम से ही स्पष्ट है, पोलियो के लिए रिस्पॉन्सिबल है, है ना, पोलियो के लिए रिस्पॉन्सिबल वायरस है, जो बेसिकली आपके नर्वस सिस्टम से, तंत्रिका तंत्र से संबंधित है। क्लियर हो गया आपका। तो आपका पांचवा, अ, क्वेश्चन आई थिंक क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। कैंसर के उपचार में प्रयुक्त आइसोटोप क्या है? तो यहाँ पे देखिए, इससे रिलेटेड जो आइसोटोप है वो क्या है कैंसर के उपचार में, ऑप्शंस है फास्फोरस 32, कार्बन 14, कोबाल्ट 60 और नन। ठीक, क्या है आंसर? देखिए सबसे पहले याद रखिएगा ये आइसोटोप बड़े काम के होते हैं, है ना। आइसोटोप को क्या कहा जाता है, समस्थानिक कहा जाता है, जिनका परमाणु क्रमांक समान हो और परमाणु भार भिन्न भिन्न हो, ठीक है, एटॉमिक नंबर सेम हो और एटॉमिक मास जो है अलग अलग हो। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि फास्फोरस 32, पहले इसका आंसर मैं कर देता हूँ, cobalt 60 is the right answer, जो कैंसर के ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता है। फास्फोरस 32 क्या है, जेनेटिक इंजीनियरिंग में उपयोग किया जाता है, याद रखिएगा, जेनेटिक इंजीनियरिंग, ठीक है, अनुवांशिक अभियांत्रिकी, तो यहाँ पे यूज़ किया जाता है। और कहाँ यूज़ किया जाता है, आपके ब्लड में किसी भी प्रकार की जो विकृति है, कुछ प्रकार की एबनॉर्मेलिटी है, उसे भी चेक करने के लिए फास्फोरस 32 प्रयोग किया जाता है। कार्बन 14 बहुत फेमस है, आपको पता है, है ना। आप देखते हैं रेडियो कार्बन डेटिंग के लिए उपयोग किया जाता है। कार्बन 14 क्या है, आपके जीवाश्म की क्या है, आयु ज्ञात करने के लिए याद किया, अ, इसे बनाया जा, सॉरी यूज़ किया जाता है। तो कार्बन 14 बेसिकली यूज टू कैलकुलेट द अर्ध आयु काल, जानते हैं आप लोग, है ना, अर्ध आयु काल यानी कि जीवाश्म की आयु ज्ञात करने के लिए यूज़ किया जाता है, है ना, फॉसिल फ्यूल या फॉसिल का जो है आयु ज्ञात करने के लिए किया जाता है। तो carbon 14 radio carbon dating, clear हो गया। तो ये तीनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है वैसे एग्जाम के लिए, कैंसर के लिए कोबाल्ट 60 है। नाउ मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हैजा का क्या कारण है? हैजा, कॉलेरा बहुत आसान है, विब्रियो कॉलेरी, है ना, विब्रियो कॉलेरा या कॉलेरी हम कहते हैं। तो ये क्या है, ये तो बैक्टीरिया है भाई, है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा, बैक्टीरिया, बी ए आंसर हो जाएगा, है ना। याद रखना विब्रियो कॉलेरा या कॉलेरी, ठीक है। तो ये इसके कारण जो होता है हैजा होता है, ठीक। नाउ मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं कि किस विटामिन का संबंध रक्त के थक्का से जमने से है? विटामिन ए, बी, सी, के। तो आंसर क्या है? विटामिन के है। विटामिन के क्या है? ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है, याद रखिएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि रक्त के जमने में किस तत्व की भूमिका होती है। तो तत्व यहाँ दिया हुआ है मैग्नीशियम, कैल्शियम, आयरन और कॉपर। तो ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? कैल्शियम। जब रक्त, जब आपको चोट लग जाती है, ब्लड क्लॉटिंग, ब्लड जो है बहने लगता है और कुछ समय बाद जब क्लॉटिंग होगा दो चार मिनट के अंदर, तो उस समय कैल्शियम जो होता है क्या करता है, वहाँ पे आ, कहना चाहिए उसमें एक प्रो एंजाइम पाया जाता है, तो वो उसको एक्टिवेट कर देता है। कहने का मतलब हम कह सकते हैं ब्लड को जब चोट लग जाती है, ब्लड बहता है, तो ब्लड बहने के दौरान उसका एक ब्लड जमने का प्रोसीजर होता है, प्रोसेस या प्रक्रिया होती है, उसमें कैल्शियम बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। वैसे चार स्टेप होते हैं, उसे यहाँ पे समझना उतना ज़रूरी नहीं है, फिलहाल यहाँ पे कैल्शियम ज़रूरी होता है, याद रखना। ये कैल्शियम एलिमेंट है और उधर विटामिन के क्या है, एक वो भी क्या है, ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है। क्लियर हो गया आप सभी को? चलिए, थ्रोम्बोप्लास्टिन निकलता आप सभी को पता होगा, है ना। उसके बाद वो प्रोथ्रोम्बिन वगैरह में बदल जाता है, प्रोथ्रोम्बिन थ्रोम्बिन में बदल जाएगा, थ्रोम्बिन फिर फाइनली कहना चाहिए उसमें फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन में कन्वर्ट कन्वर्ट कर देता है। और फाइब्रिन क्या होता है, एक प्रकार का फाइबर या तंतु है, और वो तंतु में क्या है, सभी जो है जाल बन जाता है, सब क्लॉटिंग हो जाता है, जम जाते हैं, उसकी डेंसिटी बढ़ जाती है, है ना। एक बार ज़रूर उसे देख लीजिएगा अगर एग्जाम आप कंपटीशन एग्जाम बाकी पीएससी वगैरह भी देख रहे हैं तो कि ब्लड क्लॉटिंग एक इंपॉर्टेंट एरिया होता है, एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक। तो नेत्रदान में आंख का कौन सा भाग प्रयोग किया जाता है? Which part of the eye is used for the eye donation? आप सभी को पता होगा, जैसे रक्तदान महादान कहते हैं, वैसे ही क्या है नेत्रदान भी महादान है। तो रेटिना को किया जाता है क्या, कार्निया है ना, रेटिना दो बार ऑप्शन में आ गया है, ठीक है। तो फिलहाल इसका आंसर क्या है, कार्निया है, ठीक है। कार्निया क्या है का जो है वहाँ पे डोनेशन किया जाता है, ठीक। तो ये बात ध्यान रखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्वेश्चन नंबर 11, दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है। The enzyme that digest the milk protein. Options are pepsin, trypsin, rennin और इरेप्सिन, है ना। ये इरेप्सिन हो गया, इरेप्सिन है, ठीक है, याद रखिएगा, आर ई है, ठीक। तो जो मिल्क प्रोटीन है, मिल्क प्रोटीन का नाम क्या है भाई, केसीन नाम का प्रोटीन होता है, ठीक है। तो जनरली जैसे कि छोटे बच्चे होते हैं जो ब्रेस्ट फीडिंग करते रहते हैं, स्तनपान करते हैं, तो उनमें ये के जो होता है वहाँ पे मिल्क प्रोटीन को पचाना बहुत आवश्यक होता है। तो हमारे शरीर में आमाशय में, स्टमक में क्या होती हैं, दो प्रकार का एक, दो प्रकार का प्रो एंजाइम पाया जाता है। एक होता है पेप्सिनोजेन, ठीक है, अभी ध्यान रखना पेप्सिनोजेन, और दूसरा होता है उसका नाम है प्रोरेनिन। तो प्रोरेनिन, ठीक है, प्रोरेनिन, ठीक, ये दो बातें आपको ध्यान रखनी है। इसका आंसर मैं पहले बता देता हूँ, उसके बाद आगे चीज़ें क्लियर करेंगे। मिल्क प्रोटीन को बचाने वाला एंजाइम का नाम क्या है? रेनिन है, ठीक। तो यहाँ पे देखिए रेनिन तो दोनों नहीं दिख रहा है, ये प्रोटीन है और ये क्या है, दोनों एंजाइम है। और ये एंजाइम की अगर जो है एक्टिवेट फॉर्म में नहीं होता, निष्क्रिय फॉर्म में होता है, तो उसे कहते हैं प्रो एंजाइम। तो ये दोनों क्या है, प्रो एंजाइम है। अब इसको एक्टिव करना पड़ेगा, तो एक्टिव करने के लिए देखो पेप्सिनोजन को क्या करता है, पेप्सिन जो होता है पेप्सिन में कन्वर्ट कर देता है। कौन कन्वर्ट कर देता है, वहां पे H C L, H C L का रोल आता है यहाँ पे, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। आपको सभी को पता है कि आमाशय में एच सी एल का सिक्रेशन होता है। और वैसे ही क्या है, आमाशय में क्या है, यहाँ पे भी एच सी एल सिक्रेशन होगा, तो यहाँ पे जो प्रोरेनिन जो प्रो एंजाइम है वो रेनिन में कन्वर्ट हो जाएगा। अब हमारे पास रेनिन मिल गया, ये वाला आंसर मिल गया। अब ये रेनिन क्या करेगा, मिल्क में जो प्रोटीन होता है वो केसिन, इसका अब क्या करेगा, डाइजेशन करेगा, पाचन करेगा। तो ये बात सभी को क्लियर हो गई। तो दुग्ध प्रोटीन को पचाने के लिए कौन सा जो है आपका एंजाइम काम आएगा, वो है रेनिन करेगा। यहाँ पे देख रहे हैं ये रेनिन बन गया, रेनिन जो है आपका केसिन फिर प्रोटीन को पाचन करेगा। तो छोटे बच्चों में जनरली यह आसानी से डाइजेस्ट होता है, बड़ों में आसानी नहीं होता ये केसिन का प्रोटीन का पाचन आसानी से, ठीक। चलिए नेक्स्ट, मानव मस्तिष्क का वजन कितना होता है? बहुत आसान सा दिखने वाला क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है एज इट इज, इसलिए मैंने लेकर आपके लिए। How much does the human brain weight, ठीक है। तो मोटा मोटा एक बात याद रखना, डेढ़ किलो, ठीक है। कुछ किताबों में पंद्रह सौ ग्राम दिखता है, कुछ में चौदह सौ ग्राम दिखता है। राज्य पाठ्य पुस्तक निगम के हिसाब से जाएंगे, है ना, तो चौदह सौ, एन सी ई आर टी के हिसाब से पंद्रह सौ। तो आप आंसर कुछ भी ले सकते हो, मोटा मोटा डेढ़ किलो याद रखना आपके ब्रेन का जो है ये वेट होता है, ठीक। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि पेस मेकर का क्या काम है। Pacemaker, the function of pacemaker, जो दिल की धड़कन स्टार्ट होती है, हार्ट बीटिंग स्टार्ट होती है और कंटिन्यूअसली आफ्टर बर्थ, जन्म से लेके मृत्यु तक ये कंटिन्यूअसली चलती रहती है। तो वो दिल की धड़कन कभी भी क्या है ऐसा पॉज करके या मतलब कहने कभी ब्रेक नहीं लेता वो, है ना। तो यहाँ पे इसका आंसर देखिए, इसका आंसर क्या है, दिल की धड़कन प्रारंभ करना, start the heart beat. Clear हो गया, तो ये आपका आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। पीनियल ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? Where is the pineal gland located? Liver, brain, kidney और गर्भाशय, यूट्रस, ठीक है। तो यहाँ पे पीनियल ग्लैंड ग्लैंड तो होती है, सभी में होती है, तो यहाँ पे ये ऑप्शन तो ऐसे ही गलत हो गया, तो फीमेल में बस होगी यहाँ पे, है ना। बाकी चीज़ें देख रहे हैं, तो इसका आंसर क्या है, ब्रेन है।
ब्रेन में क्या होती है, आपको दो फैक्ट बताना जरूरी है। ब्रेन में के में ही पास में क्या होती है, पिट्यूटरी ग्लैंड होती है, पीयूष ग्रंथि होती है, जिसे मास्टर ग्रंथि कहते हैं, 0.6 ग्राम होता है, ठीक है। हम पिछले के पिछले सेशन में एक क्वेश्चन डील किए थे जिसमें कि गिवन, आ, आ, जो है आपके ग्लैंड में सबसे छोटी कौन सा है कहा गया था, तो वहाँ आंसर हम लिए थे पीयूष ग्रंथ ग्रंथि, ठीक है, पिट्यूटरी ग्लैंड वहाँ लिए थे। इसका वजन कितना है, ओनली 0.6 ग्राम, बहुत छोटा है ये। मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं क्योंकि बहुत सारे हार्मोन्स को, अ, सिक्रेट करने खुद रेगुलेट करता है, नियंत्रित करता है। और दूसरा नाम है यहाँ पे देख रहे हैं कि पीनियल ग्रंथि, पीनियल ग्रंथि। तो आप लोगों को थोड़ा सा एक करेक्शन में करवा देता हूं। अगर शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कहा जाए तो वहां पे पिट्यूटरी ग्लैंड की जगह आप पीनियल ग्रंथि या पीनियल, अ, ग्लैंड आप लेंगे आंसर, है ना। फाइव टू सिक्स एम एम होता है, ठीक है। तो ये बहुत छोटा सा होता है, इससे भी छोटा होता है, इसलिए आपको ये आंसर लेना होगा, ठीक है। कुछ किताबों में अलग-अलग दिखा है, लेकिन आपको आंसर ये लेना है क्योंकि यही एग्जाम में लिया जाएगा। पीनियल ग्लैंड शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि, कौन सी ग्रंथि? इंडोक्राइन ग्रंथि, इंडोक्राइन अंतःस्रावी ग्रंथि जो हार्मोन सिक्रेट करता है। अब ये पीनियल ग्रंथि का काम क्या होता है? ये इसका काम होता है कि आपके दिन भर 24 घंटे की जो दिनचर्या होती है, बायोलॉजिकल साइकिल को मेंटेन करता है। इवन फीमेल में ये क्या है, मेंस्ट्रुअल साइकिल, मासिक धर्म को भी मेंटेन करता है। तो ऐसे जो है इनके फंक्शन है। ये बहुत, ये भी कहाँ पाया जाता है? ब्रेन में ही पाया जाता है। ये दोनों ऊपर नीचे पाए जाते हैं, पास पास पाए जाते हैं, ठीक है। अग्र मस्तिष्क में ये पाया जाता है, ठीक है ना, फोर ब्रेन में। तो ये पीनियल ग्रंथि के बारे में याद रखना है। तो मैं फिर से क्लियर करा देता हूँ, शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि तो पीनियल ग्लैंड को लेना है, सेकंड में आपको पिट्यूटरी ग्लैंड को लेना है, ठीक। पहला पॉइंट। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कहा कह दिया जाए तो यकृत लेंगे, लेकिन सबसे सबसे बड़ी एंडोक्राइन ग्लैंड अंतःस्रावी ग्रंथि कहेंगे तब वहां पे थायराइड को लेना है, ठीक है। तो ये चार फैक्ट आपको याद रखना है। क्लियर हो गया? तो चलिए आगे मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मूत्र का पीला रंग किसके कारण होता है? Yellow colour of urine due to किसके कारण होता है? एक पिगमेंट मिलेगा, उसका नाम है यूरोक्रोम। तो answer D is the right answer. Clear हो गया? तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है, बाकी बाइल, लिम्फ और ये कोलेस्ट्रॉल वगैरह वो आंसर नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं, पेरिकार्डियम का संबंध किसके साथ है? Pericardium is related to kidney, no. Lungs नहीं, लंग्स के ऊपर जो पाया जाता है एक मेम्ब्रेन, देखो ये पेरिकार्डियम एक मेम्ब्रेन है, एक क्या है, झिल्ली है, पतली आवरण है। तो ये जो, आ, फेफड़ा के ऊपर पाया जाता है उसका नाम है प्लूरल मेम्ब्रेन, ठीक है, प्लूरल मेम्ब्रेन। उसके बाद हार्ट, हार्ट के ऊपर पाया जाता है पेरिकार्डियम, कार्डियम वर्ड आ रहा है ना तो हार्ट इसका आंसर है, ठीक है। वैसे ब्रेन के ऊपर कह दिया जाए तो मेनिंजिस, मेनिंजिस।
ठीक है, ये एक प्रकार की पतली जो है आपकी मेम्ब्रेन है। क्लियर हो गया आप सभी को? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। एड्स से संबंधित टेस्ट का नाम क्या है? ELISA test, nucleic acid test, western blot test, उपरोक्त सभी। ठीक है, क्या है इसका आंसर? एलिसा टेस्ट जो होता है वो एड्स का, एड्स कंफर्म करने के लिए, यानी कि एचआईवी पॉजिटिव है कि नहीं कंफर्म करने के लिए यूज किया जाता है। वेस्टर्न ब्लॉट भी क्या है, एचआईवी के लिए, जो है कंफर्म करने के लिए यूज किया जाता है, है ना। ये शुरुआती टेस्ट है, ये थोड़ा आगे का टेस्ट है। और न्यूक्लिक एसिड टेस्ट जो होता है वो बहुत ही सूक्ष्म मात्रा में भी, एकदम शुरुआती चरण भी होगा, उसका जेनेटिक सोर्स वगैरह का भी वो सब कंफर्मेशन मिल जाता है। तो सबसे अच्छा टेस्ट यही इसलिए माना जाता है न्यूक्लिक एसिड टेस्ट। ठीक है, तो तीनों के तीनों क्या है, एड्स से related acquired immuno deficiency deficiency syndrome. ठीक है, एड्स का फुल फॉर्म है, उस AIDS H I V human immuno virus के कारण होता है, तो कोई एच I V positive है तो एड्स से संक्रमित कहा जाएगा, है ना, एड्स हो गया कहा जाएगा। तो ये तीनों टेस्ट जो से कंफर्मेशन मिलता है एड्स का। क्लियर हो गया? तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं कि डेंगू ज्वर किसके कारण, किसके द्वारा होता है? तो डेंगू फीवर जो होता है वो बेसिकली किसके द्वारा होता है कहा जाएगा, तो डी ई एन वी याद रखना, D E N V virus मतलब डेंगू वायरस। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? वायरस के कारण। लेकिन यहाँ पे एक वेक्टर या वाहक का काम करता है, वो उसका नाम है मच्छर। वो मच्छर का नाम है, आप लिखना एडिस एजिप्टी। एडिस एजिप्टी क्या है? इस मच्छर का नाम है जो वाहक का काम करता है। ठीक है, ये बात ध्यान रखना। उधर भी हमने वायरस देखा था, एक कौन सा वायरस देखा था अभी, जापानीज इंसेफेलाइटिस, तो वहां पे भी एक मच्छर का रोल आता है, उसमें क्यूलेक्स मच्छर वाहक का काम करता है, वो भी वायरस के कारण होता है। लेकिन क्यूलेक्स मच्छर वहाँ पे जापानीज इंसेफेलाइटिस में, और यहाँ पे डेंगू ज्वर जो होता है एडिस एजिप्टी जो है वाहक होता है, मच्छर के काटने से होता है, जिसमें कि डेंगू वायरस जो होता है वो उसके कारण होता है, वो उसके अंदर बॉडी के अंदर चला जाता है। ठीक, और ये क्या है, वाहक है, वेक्टर है। नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन, इनमें से कौन सा रक्तदाब का मापक यंत्र है? स्फेरोमीटर, अनीमोमीटर, स्फिग्मोमैनोमीटर, अमीटर। ठीक है, ये तो इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड है। स्फिग्मोमैनोमीटर है ना, डायस्टोलिक अपन सिस्टोलिक। ठीक है, आपका यहाँ पे रक्तदाब ब्लड प्रेशर को मापा जाता है, है ना, बीपी को जो मापने में यूज किया जाता है स्फिग्मोमैनोमीटर, इसका आंसर है। ये बात ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं।
Last question of today session, मानव हृदय का कौन सा प्रकोष्ठ पूर्णतः ऑक्सीकृत रुधिर को महाधमनी और संपूर्ण शरीर में भेजता है? यहाँ पे वर्ड यूज किया गया है ऑक्सीजनेटेड, ऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो ऑक्सीजनेटेड, जैसे कि आपको यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, बहुत कंफ्यूजिंग होता है ये, दायां आलिंद बायां आलिंद, left atrium right, left atrium, दायां नीलय बायां नीलय, राइट और लेफ्ट जो है वेंट्रिकल। तो आपको ध्यान रखना है, कभी भी कंफ्यूज नहीं होना है। मैं आपको थोड़ा सा कुछ मेथड बता देता हूँ। जैसे मान के चलिए ये आपका क्या है, हार्ट है, है ना। हार्ट के चार चेम्बर होते हैं, तो चार चेम्बर को इस प्रकार बना लीजिए। तो आप जस्ट इस, इस प्रकार यहाँ पे देख रहे हैं, तो ये जो होता है आपका लेफ्ट क्या है, दायां जो है आपका आलिंद है। तो यहाँ पे दायां आलिंद ये लिखा हुआ है ना, लेफ्ट आर्ट्रियम, तो मैं क्या लिखूंगा, एल ए लिख दूंगा, दायां आलिंद लिख देता हूँ, ठीक है, ताकि कंफ्यूजन ना हो। और ये क्या है, दायां आलिंद होगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे आलिंद के बाद नीले आएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, नीले, तो क्या हो जाएगा, लेफ्ट जो है वेंट्रिकल, ठीक। यहीं से क्या होती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या है, एंट्री लेती है। कहाँ से लेती है, लेफ्ट, अ, जो है, लेफ्ट जो है ला, जो है आलिंद से, लेफ्ट आर्ट्रियम से। तो ये जो लेफ्ट आर्ट्रियम से ऑक्सीजनेटेड ब्लड एंटर करेगी तो यहाँ पे बीच में वॉल्व होता है। तो यहाँ पे देखिए ये बायां भाग है, ये दायां भाग है। इधर क्या मिलेगा, एक वॉल्व मिलता है, इसमें कहते हैं बाइकस्पिड वॉल्व, ठीक है, बाइकस्पिड वॉल्व, ठीक है। और इधर क्या है, दायां भाग है, तो यहाँ पे ट्राइकस्पिड वॉल्व, ठीक है, ट्राइकस्पिड वॉल्व। तो फिलहाल हमको समझना है ऑक्सीजनेटेड ब्लड यहाँ पे एंट्री लिया बाएं आलिंद में, फिर बाएं नीले में गया। कहाँ एंट्री लिया, लेफ्ट आर्ट्रियम गया, और लेफ्ट आर्ट्रियम से फिर हम देख रहे हैं कि लेफ्ट वेंट्रिकल में गया, लेफ्ट वेंट्रिकल में गया। और लेफ्ट वेंट्रिकल से देखते हैं कि महाधमनी है ना, महाधमनी से क्या होता है, सीधा कहाँ ये इसके ऊपर से जाता है, लाइक है ना, इसके ऊपर ओवरलैप नहीं है, इस प्रकार इसके ऊपर से चला जाता है, it is similar like the ऐसा, ठीक। तो ये जो होता है ये दाएं नीले से शरीर के अलग-अलग भागों में जाता है। तो ये जो महाधमनी है इसे कहते हैं एओर्टा, एओर्टा कहते हैं, ठीक है। तो ये महाधमनी में एओर्टा के द्वारा जा, एओर्टा में जाएगा ब्लड, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, और शरीर के अलग-अलग भागों में फैल जाएगा। तो डिफरेंट पार्ट ऑफ बॉडी में कहाँ से जा रहा है ऑक्सीजनेटेड ब्लड, तो यहाँ पे देख रहे हैं कि लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है, लेफ्ट वेंट्रिकल। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ये डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलो ये ऑक्सीजनेटेड वाली बात हो गई। अगर आपको डीऑक्सीजनेटेड वाली बात करेंगे तो कैसा हो जाएगा, तो डीऑक्सीजनेटेड मतलब जैसे शरीर में ये आपका हार्ट है, आपके बीच में है, शरीर के निचले भाग से यहाँ पे जाएगा जो है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, अशुद्ध वायु, अशुद्ध जो है ब्लड, ठीक है। और यहाँ से जाता है शरीर के ऊपर वाले भागों से भी, भी यहाँ पे जाएगा। और ये कहाँ खुलेगा भाई, ये दायां आलिंद था तो ये क्या है, बायां आलिंद, ये फिर से आलिंद लिख दीजिए। और कौन सा वाला आलिंद होगा भाई, ये, ये हो जाएगा दायां, मतलब राइट, ठीक। और दायां आलिंद से फिर दायां नीले में आ जाएगा, तो ये वॉल्व होगा, जो वॉल्व क्या काम करता है, आलिंद से नीले में ही जाने देता है ब्लड को, कभी भी उसके अपोजिट डायरेक्शन में नहीं जाने देता, चाहे इधर की बात करें चाहे इधर की बात करें, हमेशा ब्लड कहाँ जाएगा, आलिंद से नीले, आलिंद से नीले। यानी कि यहाँ पे देख रहे हैं कि आपके आर्ट्रियम से वेंट्रिकल ही जाएगा। अब ये जो होगा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यहाँ आ गया, फिर दाएं यहाँ पे दा, बा, दायां आलिंद आ गया था, तो अब दायां नीले में जाएगा, है ना, दायां आलिंद से दायां नीले में गया, दायां नीले से सीधा कहाँ जाएगा, टू द लंग्स जाएगा, और वहां पे क्या हो जाएगा, वो लंग्स में हम देखेंगे वहां पे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाएगा, और लंग्स तक जाने के बाद वहां पे सी ओ टू ओ टू का जो है आदान प्रदान होता है, आप सभी को पता होगा, ठीक। तो इस प्रकार ये फंक्शन होता है। क्लियर हो गया? तो आई होप ये बातें आप समझे होंगे। किसी प्रकार का कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कुछ नए सब्जेक्ट के साथ, जनरल science के कुछ और क्वेश्चंस को लेकर। तो आज के लिए विदा दीजिए। Thank you so much, have a nice day.